हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका फिर से मेरे चैनल ट्रावेलिंग एजे में अभी मैं हूँ फूद सीटी में और आज हम एक्स्प्लोर करेंगे प्राग महल और आइना महल तो चलिए जर्नी सुरू करते हैं अभी जो लोकेशन पर मैं हूँ उसे कहते हैं हमिसर लेक और यहा हमिसर के ख्राग महल तो उस नाचित एल फ्लाग में हूँ टू पाए जाचग जर्ग अवाएं ह। तो प्रेंट्स हम पहुंच चुके हैं प्राग महल प्राग महल पैलेस 19 सेंचुरिय में बना हुआ एक पैलेस है जो कि गुजरात के भुज सहर में आया हुआ है प्राग महल का नाम राव प्रागमल जी दुवित्य के नाम पे रखा गया है प्राग महल का निर्मान उन्होंने 1865 में शुरू करवाया था यह महल डिजाइन करवाया गया था कर्णल हैंरी सैंट विलकिन्स द्वारा इस महल का कंट्रक्शन कंप्लेट हुआ था 1879 में जब प्रागमल जी के बेटे खेंगार जी तृतियर राज कर रहे थे तो फ्रेंट्स चलिए आपको प्रागमल अंदर से दिखाते हैं और प्रागमल में वीडियोग्राफी अलाउट नहीं है फॉटो ही आपको दिखा सकते हैं हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है यहां पर कई बोलीवोड मुवी की सुटिंग भी हो चुकी है प्राग महल की खासियत है यह बिग बैंड क्लॉक जिसके उपर से पुरे भुज सिटी का व्यू आप देख सकते हैं प्राग मुवी का व्यू आप देख सकते हैं प्राग मुवी का व्यू आप देख सकते हैं तो फ्रेंज यह था प्राग महल अभी हम जाएंगे आइना मेल देखने मेरे इस तरफ से आप यहां से आइना मेल का रास्ता है तो चलिए आइना मेल चलते हैं प्राग मेल आप देख सकते हैं प्राग मेल आप देख सकते हैं प्राग मेल आप देख सकते हैं तो व्राग मेल देख सकते हैं कर दो कर दो कर दो करह कर दो कर दो कर दो कर दो यह है आइना मेल का टाइमिंग अब देख सकते हैं और फ्रेंट्स प्राक मेल के पास में ही दो अलग-अलग मंदिर आये हुए हैं जो ग्राउंड लेवल से थोड़ा अंदर है तो मैं आपको दीखाता हूँ यह सरत्वती टेमपल के ग्राउंड फ्रोर से थोड़ा अंदर की ओर है और एक दूसरा टेमपल भी है जो ग्राउंड लेवल से थोड़ा अंदर की ओर है महादेव का टेमपल आपको दीखाता हूँ यह यहां से सीरिया है अंदर जाने के लिए तो फ्रेंड्स हमने प्राग महल और आइना महल तो देख लिया है अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा हिस्टोरिकल प्लेस छतेरी और रामकुंड जो स्टेप वोल से जाननी जाती है तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए गुट बाई